आइटी इस में तुबारा आपसे मुलाकात करने के लिए मैं हाजिरू हमारा ये कारवां आगे बढ़ रहा है और आप सब इसी में जोट रहे हैं शुक्री आप सभी का इस सफर और भी सुहाना लगेगा अगर इसमें आप और साथियों को चोड़ेंगे क्योंकि हमारा मकसद ही यही है कि हम कला को हर दिल का हिस्सा बनाएं अब भई आज आप से जब बात हो रही है तो मुझे एक अपनी पोस्ट रिजूशन का किस्सा याद आ रहा है जब हमारे सामने एक प्रश्णा आया था what is more important or more have values science और arts और एक comparative analysis के बाद इसका उत्तर दय हुआ था कि दोनों एक दूसरे के पूरक हैं यानि art और science कला और विक्यान एक दूसरे के लिए पूरक हैं खेर ये तो एक तार्किक topic की बात है लेकिन जब मैं आपसे सच कहूं कि कला वाकई हमारे लिए बहुत महत्वपोन है अगर आप painting करते हैं या कला कोई कला करते हैं तो ही कला आपके लिए ऐसा कते ही नहीं है आपको एक बहतर इंसान बनाती है और यही मकसद लेकर के मैं और team save art आर्टीस के तहट एक art awareness का प्रयास कर रहे हैं ताकि हम सभी अपने स्वर्णिन कल को जान करके एक उच्वलकल बना सकें और इसमें आपसा साथ बहुत सरूरी है तभी तो बात बनेगी अगले पड़ाओ पर मैं आपके साथ में शेर करूँगी भारत के बहतरीन आर्टीस्ट के बारे में उनके art forms के बारे में उनकी art techniques के बारे में जानेंगे किस तरह उन्होंने कला को सजाया, संभाला, समारा, बनाया और नई forms बनाएं और इसे आगे भी बढ़ाया इसके तहट मैं आपसे कुछ ऐसे भी किस से शेर करूँगी इतिहास के कुछ ऐसे पन्ने भी हम देखेंगे जहां आप सुनके आप कहेंगे अरेवा ऐसा गीता और आपके उंगलियों के थिरकन उन्हें फैलाईगी भी तो मैं मिलूंगी आपसे आर्टीस सीजन टू में दोबारा हर शनीवार यहीं पे तिल दन गुड़ बाई